हेई गाइज, विलकम बैक टो अनदर वीडियो, I hope you are doing great, तो आज के इस quick tutorial में मैं आप लोगों को Adobe Premiere Pro पर background के color को change किस तरह से करते हैं, हम लोग इस चीस को हम लोग देखेंगे इस tutorial में, तो चलिए शुरू करते हैं इस tutorial को ओके तो सबसे पहले आप Adobe Premiere Pro को open कर लें, यहाँ पास new item पर आकर click करना है, and black video पर click करके ok कर दें, and इसको drag कर दे video layer 1 पर, and double arrow पर आकर आपको effect पर आना है, और यहाँ पास search कर लें आप tint, and tint effect को आप black video पर drag कर दे, and यहाँ पास आप देख सकते हैं, effect control पर यह tint effect आ चुका है, अगर आपका effect control नहीं है तो window में जाकर effect control को open कर ले, and यहाँ से आप कोई भी background आप change कर सकते हैं इस तरह से, इस तरह से आप black background को change कर सकते हैं किसी भी color में, and इसकी toggle animation on करके, आप इसको animation भी दे सकते हैं color को change कर करके, इस तरह से आप toggle animation दे के color को change करके इस तरह का background solid बना सकते हैं, तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं next video में, I hope कि आप लोगों ने कुछ नया सिखा होगा इस tutorial से, और अगर इसी तरह के tutorial देखना चाहते हैं तो इस channel को subscribe कर ले, and like करें इस video को, thank you. कर दो कर दो ल trailer प Shame कर दो ला कर दो दो